हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Unitcell Education में। आज तारीख है 19 अक्टूबर 2020 और आज के जितने भी CURRENTAFFAIRS के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सबको कवर करेंगे आज हम इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है question number one, Bharat Myanmar navy को कौन सी पनडुब्बी प्रदान करेगा? इसका सही आंसर है I N S Sindhuvir, यानी भारत म्यांमार नेवी को I N S Sindhuvir पनडुब्बी प्रदान करेगा। इसमें हम टिक लगा लेते हैं I N S Sindhuvir में। अब हम जान लेते हैं म्यांमार देश और आई और I N S Sindhuvir पनडुब्बी के बारे में। भारत देश ने म्यांमार नौसेना को एक किलो वर्ग की पनडुब्बी I N S Sindhuvir पनडुब्बी लीज पर देने की घोषणा की है। सिंधुवीर पनडुब्बी डीजल इलेक्ट्रिक हमला पनडुब्बी है जिससे, जिसे सोवियत संघ ने डिजाइन एवं निर्मित किया है। इस पनडुब्बी में म्यांमार नौसेना की पहली, यह पनडुब्बी म्यांमार नौसेना की पहली पनडुब्बी होगी। अब हम म्यांमार देश के बारे में जान लेते हैं। म्यांमार देश की राजधानी का नाम क्या है? म्यांमार देश की राजधानी का नाम नायपाई है। म्यांमार देश की वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? म्यांमार देश के वर्तमान प्रेसिडेंट विन माइंट हैं। अब अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू, कौन बने पीरामल इंटरप्राइजेस के निदेशक? इसका सही आंसर है कुणाल बहल, यानी कुणाल बहल पीरामल इंटरप्राइजेस के निदेशक बनाए गए हैं। अब हम जान लेते हैं कुणाल बहल और पीरामल इंटरप्राइजेस के बारे में। पीरामल, पीरामल इंटरप्राइजेस ने स्नैपडील कंपनी के सीईओ कुणाल बहल को कंपनी के इलेक्ट्रॉनिक लॉ प्रैक्टिस के लिए स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया गया है। इस कंपनी ने सुहेल नथानी और कुणाल बहल को कंपनी के अतिरिक्त निदेशक पद पर पाँच वर्षों के लिए नियुक्त किया है। अब हम जान लेते हैं पीरामल इंटरप्राइजेस के बारे में। पीरामल इंटरप्राइजेस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यानी पीरामल, इसका आंसर है पीरामल इंटरप्राइजेस का मुख्यालय मुंबई में स्थित है। पीरामल इंटरप्राइजेस की स्थापना कब की गई थी? पीरा, इसका आंसर है पीरामल इंटरप्राइजेस की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। अब अगला क्वेश्चन, इससे पहले कि हम इस वीडियो को आगे बढ़ाएं, आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ-साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें, जिससे हमारे चैनल पर आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, किस राज्य सरकार ने शुरू किया हाथ धोना रोको कोरोना अभियान? इस क्वेश्चन का सही आंसर है उत्तर प्रदेश सरकार, यानी उत्तर प्रदेश सरकार ने यह अभियान शुरू किया है। हम उत्तर प्रदेश सरकार पर टिक लगा लेते हैं। अब हम जान लेते हैं इस अभियान, इस अभियान के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार ने ग्लोबल हैंड वॉश डे के अवसर पर हाथ धोना रोको कोरोना अभियान की शुरुआत की है।
इस अभियान को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य स्कूल कॉलेजों के विद्यार्थियों एवं सामान्य लोगों के बीच साफ सफाई के महत्व को बढ़ावा देना रखा गया था। राज्य के डीएम ने सभी स्कूलों में 10 से 12 बजे तक कार्यक्रम आयोजित करेंगे और साथ ही साथ ही में 10-10 लोगों का एक समूह अच्छे ढंग से हाथ धोने के तरीके को साझा करेगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर, अगले दो सालों में कहाँ स्थापित होगा ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा? इसका सही आंसर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश पर हम टिक लगा लेते हैं, यानी अरुणाचल प्रदेश में अगले दो सालों में ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा स्थापित होगा। ये ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा क्या है, अब हम इसके अब हम इसके बारे में जान लेते हैं। भारत सरकार के द्वारा अगले दो वर्षों में अरुणाचल प्रदेश राज्य के होलोंगी में डबल ए आई ने ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का निर्माण कार्य पूरा कर दिया जाएगा। इस रिपोर्ट के डोमेस्टिक टर्मिनल का कुल क्षेत्रफल इकतालीस सौ वर्ग मीटर होगा, जबकि पीक आवर में 200 यात्रियों की हैंडल हैंडलिंग की जा सकेगी और इस एयरपोर्ट में आठ चेक इन काउंटर स्थापित किए जाएंगे। अब हम जान लेते हैं अरुणाचल प्रदेश के बारे में। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी का क्या नाम है? अरुणाचल प्रदेश की राजधानी का नाम ईटानगर है। ये हमें याद रखना है, इसकी राजधानी का नाम क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? इनका नाम है पेमा खंडू, यानी अरुणाचल प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री पेमा खंडू हैं। अब अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन बनी भारत की पहली सेवियर सिबलिंग? इसका सही आंसर है काव्या। काव्या पर हम टिक लगा लेते हैं, यानी काव्या बनी भारत की पहली सेवियर सिबलिंग। हम जान लेते हैं अब सेवियर सिबलिंग के बारे में। भारत की पहली saviour sibling sibling Kavya Solanki बनी। काव्या को नोवा आईवीएफ द्वारा तैयार किया गया है, जिसके माता-पिता ने अपने बेटे अभिजीत को थैलेसीमिया से जान बचाने के लिए आईवीएफ के जरिए काव्या को जन्म देने का निर्णय लिया, जिससे उनके बोन मैरो से उनके भाई की जान बचाई जा सके। छः साल के अभिजीत को 80 बार ब्लड ट्रांसफ्यूजन से अब तक गुजरना पड़ा है। बिना बोन मैरो के अभिजीत 30 साल से ज़्यादा नहीं जी सकता। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, किसे दिया गया वर्ष 2020 का रामानुजन पुरस्कार? इसका सही आंसर है साई इब्रा, यानी साई इब्रा को दिया गया 2020 का रामानुजन पुरस्कार। साई इब्रा में हम टिक लगा लेते हैं। अब हम जान लेते हैं इस रामानुजन रामानुजन पुरस्कार के बारे में कि आखिर ये पुरस्कार कब और क्यों दिया जाता है।
प्रिंसटन विश्वविद्यालय यूएस के शाई इब्रा को वर्ष 2020 का रामानुजन पुरस्कार दिया गया। उन्हें कॉम्बिनेटरियल और ज्यामितीय टोपोलॉजी में उच्च आयामी विस्तारकों और थ्री डी एकात्मक समूहों के लिए गोल्डन गेट्स पर उनके उत्कृष्ट कार्य के लिए इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। गणित में बत्तीस वर्ष से कम आयु के व्यक्तियों द्वारा उत्कृष्ट योगदान के लिए शास्त्रा रामानुजन पुरस्कार प्रतिवर्ष दिया जाता है। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन, कौन बने मध्य प्रदेश उपचुनाव के लिए विशेष पुलिस पर्यवेक्षक? इसका सही आंसर है मृणाल कांतिदास। मृणाल कांतिदास में हम टिक लगा लेते हैं, यानी मृणाल कांतिदास बने मध्य प्रदेश उपचुनाव के लिए विशेष पुलिस पर्यवेक्षक। भारत के निर्वाचन आयोग ने मध्य प्रदेश उपचुनाव के लिए एम के दास को विशेष पुलिस पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त किया है। एम के दास वर्ष उन्नीस सौ सतासी बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। उनके बेहतरीन ट्रैक रिकॉर्ड के कारण उन्हें मणिपुर पुलिस के जनरल पद पर भी नियुक्त किया गया था। अब हम जान लेते हैं मध्य प्रदेश के बारे में। मध्य प्रदेश की राजधानी का क्या नाम है? मध्य प्रदेश की राजधानी का नाम भोपाल है। मध्य प्रदेश राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? अभी मध्य प्रदेश राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह हैं, शिवराज सिंह चौहान हैं। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट, किसने लॉन्च की C is for cat and D is for depression नामक पुस्तक? इसका सही आंसर है लेखक कैरवी भरत राम। इसमें हम टिक लगा लेते हैं कैर लेखक कैरवी भरत राम में। अब हम जान लेते हैं इस पुस्तक के बारे में। प्रसिद्ध लेखक लेखक कैरवी भरत राम ने C is for cat and D is for depression पुस्तक लॉन्च की है। इस पुस्तक को इकोलॉजिस्ट इंडिया द्वारा प्रकाशित किया गया है। इस पुस्तक में प्रिया कुरीन के चित्रों को भी अंकित किया गया है। इस पुस्तक में उन्होंने मानसिक एवं शारीरिक शारीरिक स्वास्थ्य बीमारियों के बारे में मुख्य प्रकाश डाला है, जिसके तहत लोग इनमें इनमें प्रति सचेत रहेंगे रह, रहेंगे। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन, किसने जीता वर्ष 2020 का गोल्ड स्टेवी अवार्ड? इसका सही आंसर है सीमा गुप्ता। सीमा गुप्ता पर हम टिक लगा लेते हैं, यानी सीमा गुप्ता ने वर्ष 2020 का गोल्ड स्टेवी अवार्ड जीता है। अब हम जान लेते हैं इस अवार्ड के बारे में कि ये अवार्ड क्यों दिया अवार्ड क्यों दिया क्यों और किसे दिया जाता है। Power grid corporation of India limited की निदेशक श्रीमती सीमा गुप्ता को वर्ष 2020 के सत्तरवें वार्षिक स्टेवी अवार्ड से अवार्ड में लाइफ टाइम अचीवमेंट बिजनेस श्रेणी में गोल्डन स्टेवी अवार्ड के लिए नामित किया गया है। दिसंबर 2020 तक वर्चुअल सम्मान समारोह के तर, के तहत सीमा गुप्ता को यह पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। वर्ष 2017 में उन्हें प्रशंसा पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था और वर्ष 2018 में मलेशिया में I T O M S का सर्वश्रेष्ठ योगदानकर्ता सम्मान दिया गया था। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टेन, किसको दिया जाएगा general of the Nepal army का मानद रैंक? इसका सही आंसर है मनोज मुकुंद नरवाणे, यानी मनोज मुकुंद नरवाणे को दिया जाएगा general of the Nepal army का मानद रैंक। इसमें हम सही का निशान लगा का निशान लगा लेते हैं मनोज मुकुंद नरवाणे में। अब हम जान लेते हैं इस रैंक के बारे में। भारतीय सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवाने को नेपाल सरकार द्वारा general of the Nepal army का मानद रैंक से सम्मानित किया जाएगा। नेपाली परंपरागत सम्मान समारोह में नेपाली राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी द्वारा जनरल नरवाने को यह सम्मान दिया जाएगा। नेपाल की तरफ से वर्ष 1950 में पहली बार इस सम्मान की शुरुआत की गई थी। तो ये था आज का वीडियो। हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अरे यार, आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करके हमारा उत्साह बढ़ा सकते हैं और कमेंट करके अपनी राय भी दे सकते हैं। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।